दोस्तों, आपने तो ज़रूर आम का पौधा लगाया होगा और मेरी तरह ग्रोथ नहीं पा रहा होगा। अगर आपका ज़मीन पे है या गमला में है तो आप उसे ग्रोथ लेने के लिए देखिए, ये भी, इसमें भी कोई ग्रोथ नहीं आ रहा है और ना ही इसमें कोई चीज़ निकल रहा है, ना सूट निकल रहा है, ना ये एकदम ठमक सा गया है, क्योंकि ठंड का मौसम चल रहा है। इसमें कौन सा पाँच खाद देंगे जिसके कारण इसमें ग्रोथ पकड़ेगा। और ये बारहमासी है, इसलिए इसे अभी फूल पे आ जाना चाहिए। और इसे मैं ऐसा एक फर्टिलाइज़र दूंगा जिसके कारण ये देखिएगा ये एकदम ग्रोथ लेना स्टार्ट कर देगा और इसमें बढ़वार भी चालू हो जाएगा। अगर आप ऑनलाइन प्लांट लाते होंगे या कहीं से लाते होंगे तो एकदम से वो ग्रोथ थमक जाता होगा। ये इसका एक महीने लाया हुआ हो गया और अभी तक ना सूट निकल रहे हैं ना कुछ भी हो रहे हैं। और इसे पंद्रह से बीस दिन में देखिएगा पूरा सूट, अगर जो मैं खाद बता रहा हूँ वो सब खाद अगर आप दे दीजिएगा, और वो भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है जो कि आपको आराम से कहीं मिल जाएगा। अगर नहीं मिले तो एक दो फर्टिलाइज़र ख़रीदना भी पड़ेगा और वो ख़रीद के आप नर्सरी से ला सकते हैं या कहीं कोई खाद की दुकान पे जाइए, वहाँ आप वो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का नाम बताइएगा जो मैं बता रहा हूँ, वो आप बताइएगा। उसके बाद देखिएगा वो डाल के वो पांच सामान, कुछ तो सामान आपके घर में ही मिल जाएंगे जो कि आपको कोई ज़रूरत नहीं होगी। इसका तो ग्रोथ ऐसे भी नहीं पकड़ता है, ऐसे तो बारहमासी आम का प्लांट गमला में आराम से रह जाता है, लेकिन उसे गमला चाहिए चौबीस से पच्चीस इंच का गमला। पहले नंबर पे इसका काम करना होगा। इसे प्रूनिंग तो कतई नहीं करना है और इसे ऐसे ही देखना है। मेरा एक ख़राब ये हो गया जो इसमें मैं दो मतलब सट्टा वाला ले लिया, जैसे एक इधर से प्लांट जा रहा है, एक उधर से जा रहा है, वैसा वाला। इसे मुझे एक ही मतलब एक लंबा प्लांट, ये कलम प्लांट है, कलम हो या बीजू, बीजू तो आप गमला में नहीं लगाएं क्योंकि बीजू प्लांट से ये नहीं बन पाता है और वो फड़ेगा नहीं। बीजू प्लांट फड़ने में आठ साल लगाता है और कलम आपको दो साल में फल देना स्टार्ट कर देगा। अगर मेरी तरह फल भी नहीं दिया है, ना ही इसमें ग्रोथ आ रहा है, तो आप पहला नंबर पे इसका निराई गुराई कर दें और इसे पानी रोज़ाना देते रहें। अगर गमला में भी लगाए हैं तो ड्रेनेज होल अच्छा रहेगा। चौबीस इंच का गमला में लगाइए, या आप एक कंटेनर जो आता है जिसमें मैं बैर का प्लांट लगाया था वैसा कंटेनर ले लीजिए, उसी में आप ये लगा दीजिए, उसमें आराम से चल जाएगा और उसमें अच्छा से ये ग्रोथ भी पकड़ लेगा। ऐसे तो ये ग्रोथ इसमें भी पकड़ेगा। देखिए ये मेरा कलम का है, नीचे एकदम कलम, कलम के नीचे तक ही मट्टी मैंने भरा है, वो तो वीडियो में बनाया था वो, इसलिए आप जानते भी होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो ज़रूर इससे पहले बारहमासी आम पे वीडियो एक लाए थे, यही आम का प्लांट था। ऐसे तो इसमें बारहमासी में ये थाई MANGO वाला है, ऐसे पाँच छः प्रकार का होता है। आजकल आम्रपाली बारहमासी भी आ गया है, तो आप वो भी प्लांट ले सकते हैं। आप पाँच छः प्रकार का होता है। अभी बारहमासी में भारत में पाँच छः प्रकार का बारहमासी आ गया है, जो कि मतलब आपको कुछ इधर एक दो महीना पहले फरवरी मार्च तक में फल देते हैं, कुछ उसके बाद वाले में देते हैं, ऐसे ही करके चलता रहता है। और ये कलकत्ता वाला है तो ये आराम से ये चलता रहता है, दो साटा का है ये प्लांट, ये इसलिए थोड़ा ख़राब लग रहा है। ऐसे तो ये बहुत अच्छा प्लांट है, इसे मैं ज़मीन पे इसलिए लगाया था जो ये ग्रोथ बहुत ज़्यादा पकड़े और इससे मैं प्लांट तैयार करूँ और उसे गमला में लगाऊँ, लेकिन ये उतना ग्रोथ नहीं पकड़ रहा है, मेरा स्पेक्ट से थोड़ा कम पकड़ा है। और इसे धूप मतलब एक धूप की आवश्यकता खूब होती है, तो धूप ही इसे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि यहाँ पे धूप ही धूप लग रहा है और यहाँ डायरेक्ट सनलाइट है और बगल में नीम का प्लांट है, उसी के नीचे ये है, तो इसलिए ये आराम से ग्रोथ पकड़ेगा और आराम से रहेगा। इसमें पानी मैं रोज़ाना देता हूँ और इसमें वर्मी कंपोस्ट का यहाँ मैं इसमें दो के जी डाल दिया था, जिसके कारण इसके मिट्टी में बहुत ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट रहता है। और दो के जी और उसके बाद इसके बगल में गोबर का, जहाँ गोबर रखाता है वो ऐसा जगह है, उसी से इसका मतलब ये देख सकते हैं कितना ये वो तप्पर भी ग्रोथ नहीं दे रहा है। और ड्राई बैक का, ड्राई बैक लगना का खतरा भी है, लेकिन ड्राई बैक नहीं लग सकता है क्योंकि मैं इसे बराबर फंगिसाइड कोई ना कोई कंपनी का डालता रहता हूँ। ये देख सकते हैं ये वाला जो खाद है ये बहुत ज़्यादा महँगा नहीं होता है, ऑर्गेनिक खाद है और ये कोई भी नर्सरी में आपको मिल जाएगा। इसमें humic acid, gibberellic acid, iron, phosphorus जितना माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है सारा चीज़ पाया जाता है। मतलब ऑल ये रहता है, एक तरह से मिक्सचर रहता है जैविक खाद का। और ह्यूमिक जिब्रेलिक एसिड पाने के कारण सब किसान भाई इसे ही डालते हैं अपने ज़मीन में, मतलब इसके ज़मीन में। और अगर नहीं है तो आप मिट्टी पहले बना लीजिए, मिट्टी में यही वाला खाद मिला दीजिए और मिट्टी थोड़ा दो के जी के इतना रखें जिसमें गमला में आप भरने के लिए, और उसके बाद ही इसे रख दें और इसमें वर्मी कंपोस्ट मिला दें दो तीन के जी के हिसाब से। और ऑर्गेनिक अगर आपके पास नहीं है तो आप मिक्स वाला खाद ले लीजिए जिसमें दस बारह प्रकार का मिक्स होने पाए वैसा खाद ले लीजिए, जिससे ये देख सकते हैं आप कहिएगा मिक्स और ये वाला खाद देने के लिए जिसमें sulphur D A P phosphorus potash सारा चीज़ मिलाया रहता है, वैसा देने के लिए जिंक और इसमें फंगिसाइड भी मिलाया रहता है और बहुत सारे प्रकार के खाद मिलाए जाते हैं। और ये सौ रुपये के जी के हिसाब से कोई भी नर्सरी में या आप अपने कहीं से आप ले सकते हैं, ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। ये वाला ले लीजिए और ऑर्गेनिक वाला ऑल वाला ले लीजिए, दोनों को मिला के अच्छी तरह से मिट्टी में इसे गमला में डाल दीजिए या ज़मीन पे लगाए हुए हैं तो वहीं आप थोड़ा मिट्टी चारों तरफ से थोड़ा गहरा कर दीजिए और इसे डाल दीजिए, क्योंकि दिसंबर महीना चल रहा है तो इसमें ये प्लांट ख़राब नहीं होगा। मैं इसमें और फंगिसाइड में आप कोई भी कंपनी चैम्पियन या साफ कंपनी का यूज कर सकते हैं। मैं तो चैम्पियन कंपनी का यूज करता हूँ, साफ भी बहुत अच्छा कंपनी है और चैम्पियन या चाहे जो कंपनी आपको है, अगर नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट जो सड़ा हुई गोबर की खाद है उसे ही मिला दीजिए और मिट्टी में और उसे ही डाल दीजिए। दो के जी के हिसाब से इतना दे दीजिएगा तो आपका प्लांट देखिएगा, यही ज़्यादा आप वो नहीं डालिएगा जो मैं।
इनऑर्गेनिक खाद जो सल्फ़र और D A P U A P बताया था, वो एक ही मुट्ठी डालिएगा इतना में। और अगर आपके घर में अगर कोई भी चाय पत्ती का वो हो, चाय पत्ती वाला तो उसे भी फास्फोरस के बदले दे सकते हैं। ये भी ऑर्गेनिक होता है तो ऑर्गेनिक अगर यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं ये वाला। और यह बहुत अच्छा होता है और इसका पानी भी दे सकते हैं, ये भी दे सकते हैं। अगर कोई चाय नहीं पीता है तो पाँच रुपये का ख़रीद लीजिए, उसका पानी निकाल लीजिए और उसे ठंडा करके आप उसे थोड़ा थोड़ा करके सभी प्लांट में डाल दीजिए। और ये देखिए, ये मेरा फर्टिलाइज़र है जो कि आपको ये फर्टिलाइज़र वेस्ट डिकम्पोजर है, जो कि कितना अच्छा सुंदर दिखने में लगता है। और ये देख सकते हैं, इसे वेस्ट डिकम्पोजर बहुत अच्छा काम का है और ये इतना अच्छा काम करता है। और ये भी मैं देता हूँ पंद्रह पंद्रह दिन पे, मतलब पाँच छः दिन पे जो पानी देना है, कभी इसका पानी दे देता हूँ, कभी केले के छिलके का पानी दे देता हूँ, कभी कोई चीज़ का पानी वर्मी कंपोस्ट को घोल के इसमें पानी दे देता हूँ। और ये सभी प्रकार के मतलब आम में छोड़िए, अब लीची में भी डाल सकते हैं, या आप अमरूद में भी डाल सकते हैं, अनार में भी डाल सकते हैं। मैं जितना प्रकार का फल फूल लगाया हूँ, चीकू भी लगाया हूँ, उसमें भी डाल देता हूँ। और ये गरम गरम मतलब कच्चे केला का उबाल के मैं पानी इसका डाल देता हूँ। और वो जो मैं बताया था जैविक खाद, वो भी मैं मिला देता हूँ। दो मुट्ठी मिलाया हूँ और वो मिट्टी इसमें पूरा चारों तरफ़ मिला दूँगा जितना बनाया हूँ मिट्टी। और उसके बाद देखिएगा इसे निराई गुराई अच्छे तरह से कर देंगे। और इसमें फंगिसाइड तो मिलाया हुआ है वो मिट्टी में, तो उसके बाद देखिएगा इसे ये ग्रोथ इतना अच्छा पकड़ेगा। और इसका जहाँ से मतलब ये कट लगा हुआ है, कट वाला मार्क बना हुआ है, वहाँ से नीचे ही जहाँ तक बीजू प्लांट है वहीं तक, जहाँ से कलम लगाया हुआ है वहाँ तक नहीं करेंगे। और इसे चारों तरफ़ निराई गुराई करके एक बाल्टी इसमें पानी डाल दूँगा। अगर आप गमला में लगा रहे हैं तो ऊपर का मिट्टी निकाल लीजिएगा और थोड़ा मिला दीजिएगा वो वाला मिट्टी, या यही जो खाद मैं बताया हूँ इतना डाल दीजिएगा। उसके बाद आप कोई भी बनाना पील या कोई चीज़ का सरसों का जो खली आता है वो उसका पानी कुछ कोई चीज़ का पानी डाल दीजिएगा। और देखिएगा उसके बाद आपका प्लांट हरा भरा ये जनवरी जैसे ही आएगा, उसके बाद अब जैसे ही पाला का मौसम ख़त्म होगा उसके बाद देखिएगा इतना हरा भरा होगा और इतना ज़्यादा फल फूल मतलब फूल तो ज़रूर आ जाएगा अगर बारहमासी है, अगर नहीं है तो इसके बाद वाला जो तीन महीना आएगा उसमें तो फूल फल ज़रूर आएँगे। कोई भी वेराइटी होता है जो जून जुलाई तक फल देता है वो अब जनवरी फरवरी से स्टार्ट दे देगा फूल देना और वो आराम से फलना स्टार्ट कर देगा। धन्यवाद इतना देर वीडियो देखने के लिए। मेरे वीडियो को पहली बार आए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।